श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, यदि आपके घर में बहुत ज़्यादा दरिद्रता है, बहुत ज़्यादा गरीबी है, आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं, कारोबार की समस्या है या व्यवसाय की समस्या है, नौकरी की समस्या है, बीमारी है बहुत ज़्यादा, तो पूर्णिमा के दिन गुरुजी ने बहुत ज़्यादा खास उपाय बताए हैं। ये उपाय दो हम आपको बता रहे हैं, दोनों उपाय बहुत ज़्यादा खास हैं और इन्हें आपको शाम को और रात में करना है। इस उपाय में जो पहला उपाय है, यदि आपके घर में बहुत ज़्यादा दरिद्रता है, पैसों की बहुत ज़्यादा समस्या है, कारोबार की दिक्कत है, तो गुरुजी कहते हैं ये उपाय आपके जीवन बदल देंगे। तो इस उपाय में सब जो पहला उपाय है, इसमें आपको क्या करना है, आपको लेनी है एक बेलपत्र। एक बेलपत्र ले लीजिए, आपको लेना थोड़ा सा शहद ले लेना है, एक लोटा जल आपको अपने किचन से भरना है और आपको इकतीस यानी थर्टी वन चावल के दाने लेने हैं। ये सब सामग्री आपको लेनी है। इसे लेकर आपको प्रदोष काल में यानी शाम के समय पहुंचना है शिव मंदिर। वहाँ जाकर आपको उत्तर दिशा की तरफ बैठना है, उत्तर की दिशा की तरफ मुख करके आपको बैठ जाना है। अगर मंदिर में भीड़ है तो आप किसी भी दिशा में बैठ सकते हैं। वहाँ जाकर सबसे पहले जो आप शहद लेकर गए हैं, शहद से आपको अपनी अनामिका उंगली, जो रिंग फिंगर होती है, जो सबसे छोटी उंगली के पास वाली जो उंगली होती है, उसे कहते हैं अनामिका उंगली। तो उस अनामिका उंगली से उस शहद लेना है और शिवलिंग पर उस शहद से आपको ओम बनाना है। ओम बनाते समय आपको चंद्रमौली महादेव के नाम का स्मरण करना है। ध्यान रखिए, आपको चंद्रमौली महादेव के नाम का स्मरण करते हुए वो ओम आपको शिवलिंग पर बनाना है अनामिका उंगली से। उसके बाद जो आप इकतीस चावल के दाने लेकर गए हैं, उन इकतीस चावल के दानों को एक एक करके, ध्यान रखिए, आपको एक एक करके वो इकतीस चावल के दाने शिवलिंग पर जो आपने ओम बनाया है उसी पर आपको समर्पित करने हैं। एक चावल का दाना समर्पित करिए, चंद्रमौली महादेव के नाम का स्मरण करिए। इसी तरीके से आपको इकतीस चावल के दाने समर्पित कर देने हैं। अब आपने क्या किया, आपने सबसे पहले ओम बनाया, फिर आपने इकतीस चावल के दाने समर्पित किए और उसके बाद आपने जो बेलपत्र आप लेकर गए वो बेलपत्र आपको समर्पित कर देनी है उसी के ऊपर जो आपने चावल के दाने आपने जिस जहाँ रखे हैं ओम के ऊपर। फिर सबसे लास्ट में आपको एक लोटा जल समर्पित करना है श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करते हुए। ये उपाय आपको प्रदोष काल में करना है, यानी शाम के समय पूर्णिमा के दिन। गुरुजी कहते हैं ये उपाय आपकी ज़िंदगी बदल देगा, आपके जो भी कष्ट हैं, जो भी तकलीफ़ें हैं, वो सब समाप्त हो जाएंगे। तो एक तो आप ये उपाय कीजिए और दूसरा उपाय है, अगर आपके नेत्रों से संबंधित कोई समस्या है, दिमाग से संबंधित कोई समस्या है, मन से संबंधित कोई समस्या है, आपको नींद नहीं आती, आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं, तो आपको एक उपाय और करना है। ये उपाय आपको रात में करना है जब चंद्रमा पूरी तरीके से निकल आए।
इसमें आपको एक स्टील के लोटे में जल लेना है। स्टील के लोटे में जल लेने के बाद आपको उसमें ग्यारह चावल के दाने डालने हैं। ध्यान रखिए, जो चावल के दाने आप लें पूजा में कभी भी बिल्कुल साबुत होने चाहिए, टूटे फूटे ना हो। स्टील के लोटे में आप ग्यारह चावल के दाने डालें, एक सफ़ेद रंग का फूल डालें और थोड़ी सी मिश्री के दाने डाल लीजिए। उसके बाद जब चंद्रमा निकल आए रात के समय पूरी तरीके से, फिर आपको वो जल है, जैसे आप सूर्य भगवान को अर्घ देते हैं वैसे ही आपको चंद्रमा को अर्घ देना है और लगातार आपको देखते रहना है चंद्रमा को। जब आप चंद्रमा को अर्घ दें तो आपको चंद्रमौली महादेव के नाम का स्मरण करना है। चंद्रमौली नाम का स्मरण कीजिए या फिर ओम सोम सोमाय नमः, इसका आप स्मरण कीजिए। पाँच सात मिनट तक आप लगातार पूर्णिमा के चांद को देखिए, लगातार देखते रहिए। उसके बाद जो आप जल नीचे गिरे उस जल को अपने नेत्रों पर लगा दीजिए। तो ये उपाय आप जब करेंगे तो गुरुजी कहते हैं कि इससे आपके जो भी दिमाग संबंधी समस्या है, आपके मन से संबंधित समस्या है, आपका मन बहुत ज़्यादा परेशान रहता है, दिमाग इधर उधर ज़्यादा भटकता है, या आपके नेत्रों में जो भी दिक्कत है वो सब समाप्त हो जाएगी। बहुत ही चमत्क चमत्कारी उपाय है। दोनों उपाय आप कीजिए, देखिएगा आपको अवश्य लाभ मिलेगा। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव अवश्य लिखिए।